नमस्कार मित्रगणों, अगर आप लोगों ने sahara India में निवेश किया है तो आप लोगों का करीब 12 सालों से पैसा फंसा हो सकता है। कुछ लोगों ने बाद में निवेश किया तो उनका पैसा अभी तक फंसा है। सीआरसी ने उनतीस मार्च को आदेश दिया था कि sahara India में फंसे लोगों के पैसे को सीआरसी द्वारा वापस किया जाएगा, जिनमें sahara के चार स्कीमें थी, जिसमें sahara रियल एस्टेट कॉरपोरेशन में सबसे ज़्यादा दो लाख बत्तीस हज़ार निवेशकों का उन्नीस हज़ार चार सौ करोड़, इसी तरीके से कुल मिलाकर sahara के दस करोड़ निवेशकों का छियासी हज़ार करोड़ रुपए फंसा हुआ था। एक और दो तारीख को सीआरसी यानी सहकारिता मंत्रालय को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने संबोधित किया। उसमें तरह तरह की बातें और सहकारिता मंत्रालय के इतिहास से लेकर हर चीज़ बताई, लेकिन उन्होंने इस मुद्दे पर बात की नहीं कि sahara के निवेशकों का कब भुगतान होगा। हालांकि गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था कि मार्च तक sahara के सभी निवेशकों का भुगतान हो जाएगा। उनतीस मार्च 2023 के सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक sahara के निवेशकों का चौबीस हज़ार सात सौ करोड़ जो sebi खाते में पड़ा है, उसमें से पाँच हज़ार करोड़ रुपए सीआरसी के माध्यम से पहली किस्त के तौर पर लोगों को दिया जाएगा। उसके बाद दिसंबर तक सभी को पैसा मिल जाएगा। सीआरसी ने इसके लिए तीन बार प्रक्रिया बताई है। पहली बार सभी को ऑनलाइन पोर्टल बनाने को कहा गया है, जिसमें sahara अपनी कंपनी और लोगों के जमा पैसे संबंधी दस्तावेज को ब्रांचों से इकट्ठा करके अपलोड कर रहा है। पोर्टल लगभग तैयार है, केवल ऐलान के साथ खोलना बाकी है, जिस पे आप सब कुछ चेक कर सकते हैं। इसी पोर्टल पर सीआरसी और sahara के निवेशकों का पैसा वेरीफाई किया जाएगा, जिसका भुगतान आधार से, जैसे आप आधार से पैसा निकालते हैं उस तरीके से होगा। इसलिए सीआरसी ने दूसरी नोटिस जारी की थी, जिन लोगों का पैन कार्ड नहीं बना है वो पैन कार्ड बनवा लें, और जिन लोगों का आधार मोबाइल नंबर से लिंक नहीं है वो अपने मोबाइल नंबर में आधार कार्ड डलवा लें, क्योंकि डिजिटल माध्यम से भुगतान और सिग्नेचर वेरीफाई करने के लिए आपके आधार वाले पैसे पर नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, जिससे वेरीफाई किया जाएगा और आपके अकाउंट में सीधा पैसा भेज दिया जाएगा। इसके बाद अब आखिरी नोटिफिकेशन बाकी है कि इस पोर्टल पर आपको अपने दस्तावेज अपलोड करके आवेदन करना है कि कितना रुपया है। यहाँ अकाउंट नंबर डालने से ही आपके सामने पैसा आ जाएगा।
2024 के चुनाव में दोनों तरफ से खतरनाक यानी ज़बरदस्त मुकाबला, कांटे की टक्कर देखने की संभावना है। इस बीच चुनाव आयोग और सरकार भी पहले भुगतान कराकर लोगों का दिल जीतना चाहती हैं ताकि शत प्रतिशत मतदान हो और पॉलिटिकल पार्टी तो अपने पक्ष में ही मतदान चाहती है। आप सभी सहारा के निवेशकों में से अधिकतर ने कह रखा है कि अगर भुगतान नहीं तो मतदान नहीं। आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। लेकिन सहारा और sebi के मामले में सीआरसी के पास जो पैसा जमा है उसमें से अपडेट और सूत्रों के मुताबिक जानकारी मिली है, इसी जुलाई में जल्द ही आवेदन के लिए डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे और आवेदन पत्र लगभग तैयार है, खाली ऐलान बाकी है। तो जल्द ही आपके सामने आवेदन करने के लिए मिलेगा। लेकिन अगर आपको अपने खाते में पैसा लेना है और आपके पास आधार से खाता लिंक नहीं है तो पहला काम उसे लिंक करा लें। दूसरा काम अपने आधार नंबर में मोबाइल नंबर अपडेट कर डेट करवा दें, चाहे जो मोबाइल नंबर हो, जा ताकि ओटीपी आ सके। और अगर आधार से अपने पैन कार्ड लिंक नहीं करवाया है या आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो उसे बनवा लें। ये तीन काम आपके अकाउंट में सीधे पैसा भेजने का काम करेंगे और आपके अकाउंट में सीधा पैसा पहुंचने से बीच वाला झंझट ख़त्म हो जाएगा। देश में 10 करोड़ से ज़्यादा सहारा के निवेशक हैं, सभी का भुगतान केवल ऑनलाइन माध्यम से होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपके आवेदन करने के बाद सहारा के पास भेजा जाएगा, जिसे उन्हें वेरीफाई करना ही होगा। आपका पैसा बस चंद कदम दूर है, इसलिए आप नई जानकारी अपडेट को अगर पाना चाहते हैं तभी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, अन्यथा कोई वो नहीं है कि आप सब्सक्राइब करें। अगर आप इस मुद्दे से सहमत नहीं, अगर खबर में इच्छुक नहीं हैं तो आपसे निवेदन है आप चैनल को सब्सक्राइब भी ना करें। अगर आप सहारा के मुद्दे या किसी भी खबरों से इंटरेस्टेड हैं तब आप हमारे इस प्लेटफार्म पे, क्योंकि खबरें जानकारियाँ ही मिलेंगी, इसलिए आप तब चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।